हेलो, अब हम लोग करने वाले हैं मेथड नंबर तीन। तीन अंकों की संख्या का वर्ग कैसे किया जाए। इसके पहले मैंने मेथड वन सिखा दिया है आपको, मेथड टू सिखा दिया है। जो बच्चों ने नहीं देखा है वो पक्का देख लीजिएगा। और मैंने लाइव में ट्राई किया लेकिन थोड़ा नेट का काफ़ी इशू था, तो मुझे लगा कि चलिए इसको रिकॉर्डेड सेशन में दिया जाए सो that अगली बार हम लोग नए चीज़ से शुरू करें। तो चलिए तैयार हो जाइए मेथड नंबर तीन सीखने के लिए। आगे बढ़ने के पहले मैं एक चीज़ आपको बोलने वाला हूँ। स्टार्ट में मेथड तीन आपको पक्का लगेगा थोड़ा सा डिफिकल्ट, और मैं ये हमेशा कहता हूँ कि शुरू शुरू में जो भी हम पढ़ाते हैं कुछ देर तक आपको लगता है भारी। देखिएगा धीरे धीरे करते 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 आप पक्का सीख जाएंगे। तो अगर मैंने आपको छह एग्जाम्पल सात एग्जाम्पल दिया तो आप घर पे कम से कम दस या पंद्रह अपने से करिएगा तो आपको पक्का समझ में आ जाएगा। तो थोड़ा टाइम तो यार जरूर लगता है, ठीक है। तो चलिए पहले देखते हैं कि ये है क्या। आइए, मान लीजिए हमने एक छोटा सा नंबर लिया और ये छोटा सा नंबर है 237 का स्क्वायर। देखते चलिएगा, हम थोड़ा स्टेप्स लिखेंगे। शुरू में काफी लंबा लगेगा आपको, आपको लगेगा अरे बेकार ही सर ये बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन यार आपके ऊपर है कि इसको सीखना है कि नहीं, काम यही आएगा। सबसे पहले क्या करना, फर्स्ट स्टेप सात का स्क्वायर, सुनते रहिएगा, सात का स्क्वायर उनचास होता है, चार बच गया। इसके बाद आपको आना है इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके दो से गुना करना है या डबल करना है। तो सात या इक्कीस, क्या किया मैंने यहां पे लिखते जाते हैं, क्या पता कमजोर बच्चा सीख पाए कि नहीं, और फिर दो से गुना करना है, तो करिए तो या डबल, सात या इक्कीस, इक्कीस गुना दो बयालीस, और ऊपर में कितना बचा था सर, चार। सब लिख के देंगे पहली बार, मेरी आदत ही ऐसे है। छियालीस, छियालीस का कितना हो जाएगा छह, कितना बच जाएगा, फिर से चार बच रहा, तो हम ऐसे लिखते हैं। अब देखिए तीसरा स्टेप जो कि जनरली बच्चे, बच्चे को दिक्कत होता है, इसी में गड़बड़ाता है, तो तीसरा स्टेप ध्यान से देखिएगा क्या करना है। अब आपको जब तीन नंबर आ जाए तो इन दोनों को मल्टीप्लाई, फिर डबल, और इसमें इसका स्क्वायर जोड़ना है। ध्यान से सुनिएगा, दो गुना सात और इसका डबल, और इसमें जोड़ना क्या है दोस्तों, तीन का स्क्वायर यानी बीच वाला। आपको पक्का ये हार्ड लग रहा होगा, है ना, लेकिन घबराइए नहीं, चार पांच बार करने के बाद आपका माइंड सेटअप चेंज होगा, देखिएगा। तो दो गुना सात चौदह, चौदह गुना दो अट्ठाईस, और तीन का स्क्वायर नौ, अट्ठाईस और नौ कितना होता है सैंतीस। बचा कितना था बताइए तो चार बचा था, सैंतीस और चार इकतालीस, ये हमारा एक हो गया, किस्मत से फिर से चार बचा है। अब आप सोचिए तीनों अंकों का इस्तेमाल हो गया, सात काट दीजिए, अब सात काटने के बाद तीन और दो बचा, जब भी दो अंक बचे पक्का याद रखिएगा दोनों को गुना करके दो गुना करना। तो फिर हम लोग आपके लिए लिखेंगे दो गुना तीन, फिर इसको दो से गुना करना है, तीन गुना दो छह, छह गुना दो बारह हुआ ना। बचा कितना था सर? चार बचा था, यानी सोलह। सोलह का कितना लिखेंगे? छह। अब की बारी एक बचा है। अब तीन का भी काम हो गया, अब कितना बचा सर? दो बचा। अब लास्ट नंबर है, एक ही नंबर है, तो स्क्वायर करिए। दो का स्क्वायर कितना होता है? दो का स्क्वायर कितना होता है? चार। और इसके बाद आप कितना बच गया था? एक। तो चार प्लस एक कितना? पांच। ये हम लोग लिख देंगे। ठीक है, अभी हम जानते हैं साइलेंट क्यों है, अंदर से पक्का मेरे को गाली पड़ रहा होगा। क्यों गाली पड़ रहा होगा? बोल रहा होगा अरे बड़ी बड़ा बड़ा लिखा था चेहरा बना के कि पांच सेकंड में आंसर दे देंगे, एक लाइन में दे देंगे, और लिखता है पांच पांच लाइन। तो चलिए कोई बात नहीं, कुछ देर तक हम रेडी हैं, आपका स्वागत है, है ना। लेकिन थोड़ा देर रहिए तो सही मेरे साथ। जो खराब खराब आपका जो मन में जा रहा वो अच्छा अच्छा चीज में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, देखिएगा। आइए एक एग्जाम्पल और करते हैं। ठीक है, जितना भी मन में गुस्सा है वो धीरे धीरे प्यार में बदल जाएगा, ये हम करेंगे, घबराइए नहीं। 332 का स्क्वायर, पहला स्टेप क्या टीचर ने बोला था? लास्ट डिजिट एक अंक रहे तो केवल स्क्वायर करना, दो का स्क्वायर चार। इसके बाद दो अंक आया, दो अंक रहे तो गुना करके दो से गुना, तो तीन गुना दो छह, समझ रहे हैं जिसमें दागी लगाए, तीन गुना दो छह, छह गुना दो बारह, बारह का आ गया दोस्तों दो, एक बचा है। ये तीन अंक वाला को ही थोड़ा सा हैंडल करना जरूरी है। अब मैंने क्या बोला था, इसको इसको गुना करके बीच वाला का स्क्वायर करके जोड़ना। क्या मैंने सही बोला? नहीं। इसको इसको गुना करके दो से गुना करना, दो अंक जब भी गुना होगा दो सौ एक्स्ट्रा गुना होगा। तो बताइए तीन गुना दो कितना हुआ? छह, और छह गुना दो कितना हुआ? बारह। तीन गुना दो कितना हुआ? छह, छह गुना दो कितना हुआ? बारह, और तीन का स्क्वायर कितना हो गया? नौ। आपको हम करके दिखाते हैं, क्या पता बात नहीं समझ रहे हो। दो अंक जब भी गुना होगा आपस में गुना करना है, दो से एक्स्ट्रा गुना करना है, और जब तीन अंक हो तो बीच वाले का स्क्वायर करके जोड़ना है। तो तीन गुना दो छह गुना दो बारह, और तीन का स्क्वायर कितना? नौ, बारह और नौ कितना? इक्कीस, इक्कीस में एक बचा था यानी बाईस, अब की बारी दो बच गया। बस तीन वाला टेंशन खत्म। अब इसको करिए, दो अंक आ गया, गुना करके दो से गुना, तीन गुना तीन नौ, नौ गुना दो अट्ठारह, अट्ठारह में दो बचा था बीस, लास्ट में बचा है दो, दो ही लिखते हैं। लास्ट एक ही नंबर है ना, एक नंबर को केवल स्क्वायर करना है, दो से गुना नहीं, तीन का स्क्वायर नौ और दो बचा था ग्यारह।
थोड़ा सा कम गाली मुझे इस बार पड़ा होगा, ऐसा मेरे को लगता है, शायद शायद है ना, हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकते, फिर भी जानते हैं प्रैक्टिकली मुझे ऐसा लगता है। पहली बार हम ये पढ़ रहे होते तो मुझे मेथड नंबर दो ही लगता बढ़िया, लेकिन आप सोचो मेथड नंबर दो से करोगे तो 332 को 300 बेस मानना पड़ेगा, प्लस बत्तीस माइनस बत्तीस। अगर 10 बच्चा करता है, आठ बच्चे को गारंटी देते हैं बत्तीस का स्क्वायर नहीं आता होगा। तो सिचुएशन समझिए, उसके अकॉर्डिंग चलना है, ठीक है। हम बोले ना थोड़ा सा वेट करिए, बर्दाश्त करिए, आपको पक्का ये अच्छा लगने लगेगा। इसके बाद हम लोग चले आते हैं 220 और क्या नंबर ले लें बताइए, थ्री, 223 का स्क्वायर देखते हैं तो क्या जल्दी से लिखा जाता है, तीन का स्क्वायर नौ, दो अंक को गुना करके दो से गुना, तीन दुना छह दुना बारह, एक बच गया। उसके बाद फर्स्ट और लास्ट को गुना करके दो से गुना प्लस बीच वाले का स्क्वायर, दो गुना तीन छह गुना दो बारह। समझ रहे हैं बात? ये फिर से आपके लिए हम तीसरी बार लिख रहे हैं। फर्स्ट और लास्ट को गुना करके दो से गुना करना, दो अंक जब भी गुना होगा दो से गुना होगा और बीच वाले का स्क्वायर ऐड होगा। तो तीन दूना छह दूना बारह, दो का स्क्वायर चार, बारह और चार सोलह और एक बचा था यानी सत्रह, सत्रह के बाद एक फिर से बचा, तीन को काटिए, दो अंक का गुना यानी फिर दो से गुना, दो गुना दो चार और मेरे साथ दोहराइए, चार गुना दो आठ, एक बचा था नौ, लास्ट अंक एक ही है, स्क्वायर करके निकलते बनिए, जहां से मर्जी है उधर से निकलिए, जिधर से जगह है उधर से निकलिए, ठीक है। थोड़ा बहुत तो यार हंसी मजाक करना ही पड़ेगा। फोर नाइन सेवन टू नाइन बना के नहीं जल्दी, आदत डालिए, काम यही आएगा। चलिए और एग्जाम्पल्स करते हैं। इसके बाद सपोज करिए मैंने ले लिया 357 का स्क्वायर, है ना बड़ा वाला, है ना, गुस्सा नहीं है ना अभी आपसे कि सर आप छोटा छोटा बताते हैं। सात का स्क्वायर उनचास, चार बचा, अब हम कहीं कुछ नहीं लिखेंगे। सात गुना पांच पैंतीस गुना दो सत्तर, बात हुआ था आपसे ऐसे ही, पैंतीस गुना दो सत्तर और चार चौहत्तर, सात बच गया। इसके बाद फर्स्ट और लास्ट को गुना करके दो से गुना, सात या इक्कीस गुना दो बयालीस, ठीक है, कंसंट्रेशन पावर बहुत अच्छा रखना है। सात या इक्कीस गुना दो बयालीस और पांच का स्क्वायर पच्चीस, सात या इक्कीस गुना दो बयालीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, कैसे जोड़ेंगे बयालीस में पांच, आराम से, बयालीस और पांच सैतालीस, दस संतावन, दस सड़सठ, और बचा कितना था सात, सड़सठ और सात चौहत्तर, यानी फिर से सात ही बचा है। इसके बाद चले आते हैं आगे, अब हमारा सात का टेंशन खत्म। पांच तिया पंद्रह दुना दो तीस, तीस और सात सैंतीस, तीन बचा है, तीन का स्क्वायर नौ और तीन बारह।
ठीक है, थोड़ा थोड़ा लगता तो है माइंड डाइवर्ट हो रहा है कि हाँ यार ठीक ठाक है, बस मेरा जोड़ अच्छा हो जाए तो भगवान की कृपा से कर ही लेंगे। और भी बताएंगे, और भी खराब एग्जाम्पल लेंगे, बस आप डटे रहिए, हम आपके साथ हैं। मान के चलिए 800 कितना ले लें, 78। चलिए करते हैं। आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः बचा, आठ ही सात छप्पन, छप्पन गुना दो एक सौ बारह, एक सौ बारह और छः एक सौ अठारह। मेरे साथ बस बोलते चलिएगा, ग्यारह बच गया। इन दोनों को गुना करके दो सौ गुना, आठ ही आठ ही चौंसठ गुना दो एक सौ अट्ठाईस और सात गुना चार उनचास, एक सौ अट्ठाईस में अपने को जोड़ना है उनचास। एक सौ अट्ठाईस में उनचास कैसे जोड़ेंगे सर? एक सौ बीस और चार चालीस, एक सौ साठ, नौ और आठ सत्रह, यानी एक सौ सतहत्तर, एक सौ सतहत्तर में ग्यारह जोड़ना है एक सौ अट्ठासी। यही जोड़ आपको अच्छा करना है जैसा मैं आपको करवा रहा हूँ, यानी अट्ठारह बच गया, एक अंक गया। आठ ही सात छप्पन, छप्पन गुना दो एक सौ बारह, एक सौ बारह में सर अठारह कैसे जोड़ेंगे, पूछने का चीज है क्या? एक सौ बारह में आठ जोड़ेंगे एक सौ बीस होगा, दस जोड़ेंगे एक सौ तीस होगा, यानी जीरो बचेगा तेरह, सात भी बेचारा गया। आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ में कितना जोड़ना है तेरह, क्योंकि बचा ही था तेरह। कैसे जोड़ेंगे फिर से पूछ रहे हैं, चौंसठ और दस चौहत्तर और तीन सतहत्तर। ये तो बड़ा बना के दिखाए है ना। अब तो गुस्सा खत्म हो रहा कि आप छोटा छोटा बताते हैं केवल, और बड़ा करना है क्या, कराते हैं, रुकिए। नाइन एट्टी सेवन का स्क्वायर, ये लीजिए और बड़ा। सात का स्क्वायर उनचास, नौ, चार बचा, आठ ही सात छप्पन गुना दो एक सौ बारह और चार एक सौ सोलह, छह बचा, सॉरी एक सौ सोलह का हमारे पास ग्यारह बच गया है। नौ गुना सात तिरसठ गुना दो एक सौ छब्बीस और आठ का स्क्वायर चौंसठ, एक सौ छब्बीस में चौंसठ कैसे जोड़ना है सर, ये पूछने वाली बात है। एक सौ छब्बीस में पहले चार जोड़ के निश्चिंत हो जाएंगे, एक सौ तीस होगा, और साठ जोड़ेंगे एक सौ नब्बे होगा, ग्यारह जोड़ेंगे दो सौ एक होगा, दो सौ एक होगा क्या, यस, दो सौ एक का एक बचेगा बीस, सात गया। नौ आठ बहत्तर गुना दो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में बीस कैसे जोड़ेंगे सर, फिर पूछते हैं, एक सौ चौवालीस और दस एक सौ बावन और दस एक सौ बासठ, एक सौ बासठ का दो बचेगा सोलह, ये आठ भी बेचारा सरेंडर, नौ का स्क्वायर इक्यासी और सोलह, अब नहीं पूछेंगे सर आपसे, अब तो खुद ही जोड़ देंगे, इक्यासी और दस इक्यानवे और छह संतानवे, ये रहा हमारा आंसर। प्रैक्टिस से क्या संभव नहीं है बताइए, क्या मुश्किल हो सकता है, प्रैक्टिस से खराब खराब मैथ भी बन जाएगा। ठीक है, प्रैक्टिस से खराब खराब मैथ भी बन जाएगा। यहाँ पे मुझे ध्यान गया, यहाँ मैंने थोड़ा सा गलत जोड़ दिया, इसको फोर कर लीजिएगा।
आसान क्वेश्चन भी बनाते हैं जो आप लोग को पसंद आए। चलिए करते हैं। लिए रहा 231, प्यारा सा सवाल, देखें तो कैसे नहीं बनता है। एक का स्क्वायर एक, तीन गुना एक तीन गुना दो छः, उसके बाद दो गुना एक दो गुना दो, ये मत भूलिएगा, दो गुना एक दो गुना दो चार और तीन का स्क्वायर नौ, नौ और चार तेरह, एक बचा, ये खत्म। तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह और एक तेरह, समझ रहे होंगे क्या बोल रहे हैं। एक, दो का स्क्वायर चार, एक पांच। हुआ एक लाइन में कि नहीं हुआ? हुआ ना। अब तो नहीं पूछ रहे हैं ना, अब थोड़ा सोच बदला होगा क्योंकि हमने पांच एग्जाम्पल किया है, है ना। मजाक मजाक में आपको समझाने का मतलब था जिंदगी में जोड़ भी आना बहुत जरूरी है। आप तो जोड़ते भी हो कोना में छुप के, कोना में कैसे छुपते हैं आपको पता ही है, है ना, सबकी आदत है अपने पास। एक नंबर और लेने का मन करता है मुझे, क्या लिया जाए भाई, छोटा सा ही लेते हैं। चार चार पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पाँच चार बच गया, सॉरी दो बच गया यार। उसके बाद पाँच गुना चार बीस गुना दो चालीस और दो बयालीस, चार बच गया। उसके बाद बाहर बाहर वाले का गुना, पाँच गुना चार बीस गुना दो चालीस, चार का स्क्वायर सोलह, चालीस और सोलह छप्पन, छप्पन और चार साठ यानी छः बच गया। चार गुना चार सोलह गुना दो बत्तीस और छः अड़तीस, तीन बच गया। चार चौक सोलह और तीन उन्नीस। मेरे जैसा आदत डालिए, आदत तो मुझे हो गया है, मेरे जैसा थोड़ा सा आदत डालिए, थोड़ा सा कंफर्टेबिलिटी लेवल बढ़ाइए, कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाइए, पक्का ये एक लाइन में बनने लगेगा। जितने देर में आप प्लस पाँच माइनस पाँच करेंगे ना, उतने देर में हम एक लाइन में लिख देंगे। थोड़ा सा बस सोचने का तरीका आप बदलिए, ठीक है। एक सवाल लास्ट बताते हैं और हम इस चीज को एंड करते हैं। मैंने बड़ा भी बना के दिखा दिया वैसे, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग एक नंबर करते हैं। सपोज करिए मैंने लिया सेवन सिक्सटी सेवन का स्क्वायर। चलिए एक बार दोनों मिलके कोशिश करते हैं कौन पहले बनाएगा। सात का स्क्वायर उनचास, चार बचा, सात गुना छः बयालीस गुना दो चौरासी, चौरासी और चार अट्ठासी, बचा कितना आठ। सात गुना सात उनचास गुना दो अंठानवे और छः का स्क्वायर छत्तीस, सही रहा ना। सात गुना सात उनचास गुना दो अंठानवे और छः का स्क्वायर छत्तीस, कैसे जोड़ेंगे सर? प्यार से जोड़ेंगे। कैसे, सुनिए। अंठानवे में पहले दो जोड़ के निश्चिंत हो जाएंगे सौ, उधर का बचा चौंतीस, एक सौ चौंतीस और आठ एक सौ बयालीस, बचा कितना चौदह, सात गया घर। सात गुना छः बयालीस, बयालीस गुना दो चौरासी, चौरासी में चौदह क्या पूछना पड़ेगा? नहीं। चौरासी और चार अट्ठासी और दस अंठानवे का आठ नौ, छः गया घर। सात का स्क्वायर उनचास, उनचास और नौ, उनचास और एक पचास और आठ अंठावन।
तो ये था दोस्तों प्यारा सा मेथड, एक लाइन में कैसे करते हैं। मेरे पास कोई नोट्स नहीं है, मैंने आपके साथ ईमानदारी से रैंडमली नंबर लिया जो मेरे मन में आया, मैंने कहीं क्रॉस चेक नहीं किया है, फिर भी आप चेक कर लीजिएगा, आशा करते हैं मैंने सही बनाया। तो चलिए मेथड कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अपनी मर्जी से कोई भी नंबर ले लीजिए, निकालिए, कैलकुलेटर है, चेक करिए, प्रैक्टिस करिए, यही काम आएगा। तो चलिए, थैंक यू सो मच.